हेलो फ्रेंड्स, आप सब कैसे हैं? और एक बार फिर स्वागत है आपका एक नई वीडियो में। और इस वीडियो में ना बहुत सारे सवालों के जवाब लेकर आया हूं आपके, जो कि बार बार मेरे कमेंट सेक्शन में आ रहे थे। तो मैंने सोचा क्यों ना एक वीडियो बना दिया जाए ताकि आप सबकी समस्या एक साथ ही सॉल्व हो जाए। कैसे कैसे क्वेश्चंस आ रहे हैं, जैसे कि अगर मैं किसी सेमेस्टर में फेल हो गया तो क्या होगा, एब्सेंट हुआ मैं तो क्या होगा, मैंने अगर फॉर्म नहीं भरा तो क्या होगा, है ना, अगर मेरी बैक आ गई है, मेरे कुछ पेपर, जैसे अभी एक कमेंट आया था लेटेस्ट, उसमें बच्चे ने बोला कि मैं 5th Semester के पहले दो पेपर नहीं दे पा रहा हूं तो क्या होगा। ऐसे बहुत सारे सवाल हैं जिनके जवाब आज की वीडियो में आपको मिलने वाले हैं, तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा, ठीक है। और चैनल पर नए हैं जल्दी से कर लीजिए सब्सक्राइब। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, उस पर भी आप ज्वाइन कर सकते हैं मुझे। और चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और बात करते हैं बहुत सारे सवाल और उनके जवाब। देखो, सबसे पहले DU SOL में आपको ये चीज़ समझने की ज़रूरत है कि यहाँ पर जिस भी आप कोर्स में एडमिशन लेते हैं, अगर मैं फॉर एग्जांपल बीकॉम की बात करता हूं तो वो पांच साल का आपको टाइम देते हैं, यानी कि विद इन फाइव ईयर आपको अपना बीकॉम प्रोग्राम का कोर्स या बीकॉम ऑनर्स का कोर्स जो भी है वो आपको कंप्लीट करना है। अब पांच साल के दौरान हो सकता है आपकी कभी बैक आ जाए, कभी आप एब्सेंट हो जाएं, पॉसिबिलिटी होती है, ठीक है। तब भी आपको वो बैक उस पांच साल के अंदर अंदर ही क्लियर करनी है। वो एब्सेंट का जो प्रॉब्लम आया था वो पांच साल के अंदर अंदर ही क्लियर करना है। अगर पांच साल के अंदर भी आप अपना पूरा की पूरा कोर्स पूरा नहीं कर पाए तो आपको वापस से करना पड़ेगा, यानी कि वो पांच साल आपके वेस्ट हो जाएंगे। तो हो सकता है आप, जैसे बीकॉम की बात करूं मैं, तीन साल में भी आप पूरा कर सकते हैं, बैक के साथ भी और विदाउट बैक भी, है ना। तो आपको ध्यान क्या रखना है, पांच साल के अंदर अंदर आपका कोर्स आपको हर हालत में कंप्लीट करना ही करना है। कैसे भी प्रिपरेशन करिए, बट पांच साल के अंदर अपना कोर्स पूरा कर लीजिए। पहले सवाल का जवाब ये हो गया। अब दूसरी बात आती है जी, जो पेपर होते हैं वो कब कब होते हैं। देखो, एसओएल में पेपर का सिस्टम क्या रहता है आपके दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर दो बार आपके एग्जाम होंगे, मई जून में होंगे एक बार आपके एग्जाम, और एक बार आपके एग्जाम होते हैं दिसंबर में। जैसे कि अभी दिसंबर 2022 चल रहा है तो अभी एग्जाम चल रहे हैं, ठीक है। एक चीज और, बच्चों का आ, सवाल आता है कि जी हमें 4th Semester का फॉर्म कब भरना है, हमें सिक्स सेमेस्टर का फॉर्म कब भरना है। तो बेटा आपको आपका जो फॉर्म होता है ना, 3rd Semester का फॉर्म 3rd Semester के साथ ही आपको 4th Semester का फॉर्म भरना होता है, और सिक्स सेमेस्टर का फॉर्म आप 5th Semester के साथ ही भरते हो। बिल्कुल ऐसे ही सेकंड सेमेस्टर का फॉर्म आप फर्स्ट सेमेस्टर का जब आप फॉर्म भरते हो उसके साथ ही भरा जाता है। तो अलग से उसके लिए आपको वेट करने की जरूरत नहीं है। तो थर्ड के साथ फोर्थ का, फिफ्थ के साथ सिक्स्थ का फॉर्म ऑटोमेटिकली भरा जाता है, आपको वहां पर वो चीज टिक करनी रहती है, ठीक है। अब अगले सवाल पर चलते हैं जी, अगर मैं एब्सेंट हो गया। देखो, एब्सेंट के केस में दो सिचुएशंस हो सकती हैं। आपने एग्जाम का फॉर्म ही नहीं भरा हो तो गए आप, आपने वो पेपर नहीं दिया, इसका मतलब आप दे ही नहीं पाएंगे। दूसरी चीज, आपने फॉर्म तो भर दिया बट आप किसी भी रीजन की वजह से वो एग्जाम्स नहीं दे पाए, आप उनमें अपीयर नहीं हो पाए। अब इसका क्या सॉल्यूशन है, देखो ध्यान से सुनना आप ये चीज।
फर्स्ट सेमेस्टर, 3rd semester और 5th semester के पेपर आपके होते हैं नवंबर दिसंबर में जाकर, जैसे अभी चल रहे हैं एग्जाम्स, ठीक है। थर्ड और 5th semester के पेपर अभी चल रहे हैं। और अगर मैं सेकंड, फोर्थ और सिक्स सेमेस्टर की बात करूं तो आप लोगों के एग्जाम्स होते हैं मई जून में जाकर। जैसे अभी लेटेस्ट अगर मैं बात करूं तो मई जून 2023 जो भी आने वाले पाँच छह महीने बाद, उसमें सेकंड सेमेस्टर के, फोर्थ सेमेस्टर के और सिक्स सेमेस्टर के पेपर आपके होंगे, ठीक है। अब आपने अगर पेपर में आप एब्सेंट थे, आपने पेपर को मिस कर दिया किसी भी रीजन की वजह से, तो नेक्स्ट ईयर आपको वो पेपर देना पड़ेगा। फर्स्ट सेमेस्टर का पेपर अगर आपने मिस कर दिया तो आप वो देंगे 3rd semester के साथ, थर्ड का मिस कर दिया तो वो आप देंगे 5th semester के साथ। इसी तरीके से सिस्टम चलता है। अगर आप एब्सेंट हो जाते हैं, अगर आप किसी वजह से पेपर नहीं दे जाते हैं तो क्या रहता है, ठीक है। अच्छा, आप ध्यान देने वाली बात क्या है कि अभी भी मैं आपको बता दूं, 3rd semester का अगर आपने फॉर्म नहीं भरा है, अभी भी आप नॉर्थ कैंपस जा सकते हैं, वहां पर जाकर अपना एग्जामिनेशन फॉर्म ऑफलाइन मोड में भर सकते हो, अभी भी आपके पास चांस है, ठीक है। और जिनकी 3rd semester में या 5th semester में पीछे बैक आई थी, उनका एग्जाम अभी हो रहा है इसी महीने, तो आ, मेरे ख्याल से सभी बच्चों को एडमिट कार्ड वगैरह भी आ चुका होगा अगर उन्होंने पहले फॉर्म फिल किया था इस चीज़ के रिगार्डिंग। तो आप लोग अपना पेपर की तैयारी करिए और बैक इस बार आपको हर हालत में क्लियर करनी है। अब कुछ बच्चों का सवाल यह आया जी कमेंट सेक्शन में कि भाई अगर मेरी सेकंड सेमेस्टर में बैक थी तो मैं क्या करूं, या मैं एब्सेंट था, मैं नहीं दे पाया एग्जाम, तो मैं क्या करूं। देखो बेटा, आपका अगर सेकंड सेमेस्टर में एब्सेंट थे आप या आपकी बैक थी तो आपको ये पेपर फोर्थ सेम के साथ देने हैं और फोर्थ सेम का एग्जाम होगा आपका मई जून आने वाला है, जो मतलब कि 2023 में जो आएगा मई जून, उसमें आपको ये वाले पेपर बैक के साथ देने हैं। और जैसा मैंने थोड़ी देर पहले बताया था, फोर्थ सेमेस्टर में अगर बैक थी तो वो वो दोगे आप सिक्स सेमेस्टर के साथ, ठीक है। तो इस तरीके से DU SOL के अंदर, दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर ये सिस्टम चलता है। आप एब्सेंट होंगे तो आपको क्या करना है, फेल हो गए, बैक आई है पेपर्स में तो क्या करना है, और कितने साल के अंदर आपको अपना कोर्स कंप्लीट करना है। तो जो बातें मैंने अभी तक आप इस, इस वीडियो में आपके साथ शेयर करी हैं वो बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप सबके लिए जानना। नहीं समझ में अभी आया ना, वीडियो को दोबारा एक बार ही देखिए, दोबारा चलाइए, बार बार सुनिए इस वीडियो को, समझिए कि किस तरीके से दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर सिस्टम बनाया गया है, आपके एब्सेंट पे क्या होना है, बैक आने पे क्या होना है, ये सारी की सारी चीज़ें, कितने साल में आपको कोर्स कंप्लीट करना कंपलसरी है, नहीं तो फिर प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी आपके लिए, ठीक है। तो अभी 3rd semester और 5th semester के एग्जाम चल रहे हैं, नए नए बच्चों के यानी कि फर्स्ट सेमेस्टर के एडमिशन्स क्लोज हो चुके हैं, जिन्होंने फॉर्म भर दिया, करीब 1.5 लाख से ऊपर बच्चों ने फॉर्म भर दिया है, तो उन सबके एग्जाम्स अभी वो लोग स्टडी मटेरियल वगैरह का वेट कर रहे हैं। तो ये वीडियो खास था 3rd semester और 5th semester के बच्चों के लिए जिनके एग्जाम्स अभी करंटली चल रहे हैं। I think video काम का होगा, डेफिनेटली काम का था, तो शेयर कर देना, लाइक कर देना और कमेंट करके बताओ आप कौन सी प्रॉब्लम फेस कर रहे हो। मैं पूरी कोशिश करूंगा वीडियो के थ्रू या कमेंट सेक्शन में जाकर आपको जवाब देने की कि कैसे भी कर कर आपकी मैं हेल्प कर सकूं। सब्सक्राइब करे बिना वीडियो मत छोड़ना, बेल के नोटिफिकेशन के साथ, और टेलीग्राम पर भी आ जाओ, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो मुलाकात करूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक विजय गुप्ता साइनिंग ऑफ।